Yamaha ने अपने FZS, FZX, R15 V4 और MT15 V2 के updated versions launch किये है और इस बार सिफ़ colors ही नहीं बलकि कुछ खास updates भी है इन में से सबसे एहम update है traction control system येस अब इन चारो bikes में traction control system है पर इसके अलावा इन सभी bikes में कुछ ना कुछ unique updates है जिने हम इस वीडियो में discuss करेंगे बट आगे बढ़ने से पहले bike देखो को subscribe करें और bell notification आए को लबाना ना भूले सबसे पहले बात करते है FZS के new model की जिसमें अब traction control के साथ दो और updates भी है पहला नया headlight design अब यहाँ पे आपको LED headlight के साथ बाजू में vertical LED DRLs मिलते हैं और hopefully यह new headlight पिछले model से थोड़ा बहतर होगा headlights के साथ अब यहाँ पे आते है LED indicators unfortunately इस bike में कोई भी performance upgrade नहीं है जिस चीज की इस bike को बहुत ही ज़ादा ज़रूरत है और क्या वाकई में 12 PS और 13 NM की bike को traction control की ज़रूरत है especially जब उसका price 3000 से बढ़ रहा है आपको क्या लगता है हमें comment section में ज़रूर बता है FZ के retro style model FZX को अब traction control के साथ LED indicator standard मिलते हैं इसके अलावा यहाँ पे आपको golden alloy wheels और एक new paint scheme भी मिलती है बट क्या इसके लिए 1500 का price hike justifiable है वेल अगर आप देखे तो FZX और FZ यह दोनों bikes में dual channel ABS variant अभी तक नहीं है और हमें लगता है कि traction control के जगे इन bikes में dual channel ABS की बहुत ज़ादा need है Yama ने finally इस bike को dual channel ABS दे दिया है यहाँ अब traction control और LED indicators तो है बट अभी तक optional extra के तौर पर भी यहाँ पे आपको quick shifter नहीं मिलता है इसके बावजूद इसका price अब 4000 से बढ़ चुका है यह पहले ही काफी महेंगी bike थी और अब इसके साथ यह और भी ज़ादा price ही हो चुकी है यामा की super sport में अब LED indicators तो आ गया है बट टॉप variant R15M में अब आ गया है TFT console जी हाँ इसके बड़े भाई R1 की तरह अब इसमें TFT console है और साथ ही एक नया switch gear भी है हलाकि इसका धाई हजार का price है इसके update के हिसाब से तो ठीक है बट अभी यह bike काफी महेंगी हो चुकी है अल्मोस्ट दो लाख तक जा रही है आपको इसके pricing के बारे में क्या लगता है हमें comment section में जरूर बता है यामा FZX और FZS इंडिया की first E20 flex fuel compatible motorcycles है और company का दावा है कि इनके सारे products साल के end तक flex fuel compatible होंगे आपको इन चारो bikes के बारे में क्या चीज़े जानी है हमें comment section में जरूर बताए क्यूंकि हम इन bikes को कुछ दिनों में चलाने वाले हैं और हम आपके questions हमारी first ride में address कर पाएंगे तब तक के लिए अलविदा